दमश्कार आप देख रहें केकार न्यूज और आपके साथ मैं हूँ आर्टी केलोट आईए शुरुआत करते हैं खबरों की बोपान में ग्रमंत्री डॉक्टर नौताम मिश्रा का बयान विडी शर्मा की मुलाकात पर कहा लोगडाउन कुला है सबी एक दूसरे से मिल रही है पता नहीं लोग तरह तरह के कयास क्यों लगा रही हैं मर्ज मुलाकात थी और कुछ नही वहीं अजई सिंग के बयान पर पल ब्रह्म निकालने में बड़ी महनत करनी पड़ती हैं लगातार कोरोना के शेत्र में सुधार हो रहा हैं और राहत बरी खबरे प्रदेश से आ रही है अब त्री डिजीट में आ चुके हैं आज 708 प्रकरण मिले हैं ठीक होने वाले 2045 वही संक्रमंदर एक फिजदी से भी नीचे आ चुकी है रीकवरी रेट 99% से अधीक है भोपा से समवादाता साहुद सिदिगी की रिपोर्ड लगातार कोरोना के शेत्र में सुधार हो रहा है और राहत बरी खबरें पूरे से आ रही है जैसा मैंने तीन दिन पहले कहा था कि अब फोर्ड डिजिट समाप्त हो गई है और हम थ्री डिजिट पर आ गए है थ्री डिजिट में भी हम प्रत्य दिन सुधार कर रहे हैं और घट रहे हैं आज कुल 798-798 नए प्रक्रण पूरे मध्यप्रदेश से कोरोना के मिले है जबकि ठीक होकर अपने अपने घरों को जाने वाले जो पेसेंट है वो दो हजार पैतालीस है अगर हम संक्रमण देखें संक्रमण दर देखें पुजिविटी रेट देखें तो यह भी एक प्रस्ट से नीची आ गई है आई 99 माइनस 99 थी वो एक प्रस्ट से कम थी और वहीं अगर हम रिकवरी रेट देखें स्तुधार का आंकड़ा अपना तो रिकरवीडी रेट हमारी बढ़कर 97.3 हो गई है जो की एक बहुत बड़ा अचीब्मेंट है आप सब को यह जानके भी प्रसनिता होगी कि मद्द्प्रदेश के सभी जिले पूरे के पूरे चवण तीन प्रस्ट से कम हो गए है इंक्लूडिंग इंदोर और भोपाल मतलब पांच प्रस्ट की के रहे हैं हम तीन से कम हो गए हैं चतरपूर जाबुगा और अली राजपूर यह तीन जिले ऐसे हैं जहां कल जीरो प्रस्ट रहा कोई कोरोना का पेसेंट यहां पर नहीं मिला आप लोग पूछना चाहेंगे अब लोकडाउन खुला है आप कह रहे हूं तो सभाबिक रूप से अब निकलना शुरू हुआ है सबका मैं उनकी आँ जाता हूं वो हमारे निता हैं अब्यक्शन वो मेरे हाँ हैं हमारी यह सहज है इसको पता नहीं क्यों इतना उससे ले ले लेते हैं पर लोगशों के लि देख लिए और मैं उनसे फिर कहूंगा कि ऐसी बातें नहीं किरें प्यरारब मुसे भ्रह्म फैलाने की वह वह जानकारी ले ले पहले अपने इस तरफ पर हमारे पास में सारे इंतजामात हैं बच्चों के भी हैं जवानों के भी हैं बुजर्गों के भी हैं ऐसा भ्रह्म पहला है कोई और अगर कोई फैलाएगा तो हम गंबीरता से लेंगे हम एक महामारी से अभी गुजरे हैं हमने फेस किया इसी तरह के कारण से आज भी वैक्सीन में हम फेस कर रहे हैं इस तरह की चीज़ें लोगों का भ्रह्म निकालने में काफी एनरजी जाती है नपुन्स हो जाएंगे सूर की चर्वी है भाजयपा की बैक्सीन हो जी फिर बच्चों में अगर कोई फैला रहा है सक्ती से पेसाएंगे कमुलाद के ट्विटर के सुर्व बेसुरे हो गए है और वो उनके अपनों को भी पसंद नहीं आ रहे है अब अजय सिंगी ने उन्हें संयम बरतने की सला दी है अभी तक मैं कहता था कि भाई आप जो मुद्दे उठा रहे हो ट्विटर पर राजनीती कर रहे है और उनने कहा है कि इनके बोलने से ट्वीट करने से कांग्रिस को नुक्सान होता है उनका बोलना उन्होंने बिंद का आप मान बताया है ये अच्छा नहीं है उनकी अपनी है अभी तक हम पर इल्याम लगा रहे थे कि हमारे कारणों से सरकार गिर गई आप कांग्रेस के लोग आपस में बैठ के त्या क्यों नहीं कर लेते हो किसकी बज़े से सरकार गिर गिर आप जंता के बीच नहीं जा रहे कांग्रेसियों के बीच तो चले जाओ इन लोगों को तो मना लो कम से कम हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले